Hello everyone, EduBase foundation का ये एजुकेशनल चैनल है, चाहे वह मनुष्य को सात्विक जीवन जीने के पथ पर अग्रसर करे या प्रोफेशनल एजुकेशन के विषय में जानकारी उपलब्ध कराए। आज हम बहुत समय के बाद फिर से अपने चैनल पर कुछ ऐसी जानकारी लेकर रूबरू हो रहे हैं जिसको प्रत्येक मनुष्य अपने जीवन में यदि अपनाता है तो वह बहुत ही संतुष्टिपूर्वक जीवन जी पाएगा। कभी आपने या मैं इस विषय में अभी अपने आप को भी शामिल कर सकती हूँ, क्योंकि मैंने इस विषय पर पिछले दो वर्षों में गहन अध्ययन किया है और ये विषय है सार्थक जीवन जीने की कला। इस जीवन की सार्थकता को प्राप्त करने के लिए न जाने कितने आयामों से गुजरना पड़ता है और उसमें एक सबसे महत्वपूर्ण आयाम है, कभी आप शून्य में बिल्कुल ब्लैंक, बिल्कुल खाली होने का प्रयास करके देखें और उस प्रयास में आप क्या महसूस करते हैं, टाइप ऑफ फीलिंग्स आपकी क्या हैं, आप अपने लेफ्ट राइट और अपने रिलेटिव्स और स्वयं अपने बारे में क्या महसूस कर रहे हैं, उसको एक डायरी पर अवश्य नोट करें, क्योंकि मनुष्य की प्रवृत्ति है कि वह बहुत जल्द ही भूल जाता है। क्योंकि यदि हम अपने बारे में, दूसरे के विषय में तो हम तब सोचेंगे पहले अपने आप को जान लें। तो छोटी-छोटी वीडियोस बनाने का हम प्रयास करेंगे और उनको एक श्रृंखलाबद्ध तरीके से हम लोग चैनल पर अपलोड करेंगे। और सभी लोगों से करबद्ध निवेदन है कि मैक्सिमम, मैक्सिमम अधिक से अधिक अपने समाज में इन वीडियोस को आप शेयर करें ताकि प्रत्येक व्यक्ति सुखी और सुंदर जीवन व्यतीत कर सके। सबसे पहला जो मैं स्टेप बता रही हूँ वो है खाली होने की कला को अपनाना। अब खाली होना क्या है? हमेशा हमारे दिमाग में कुछ ना कुछ ऐसे विचार चलते रहते हैं, उसने ये कह दिया, मैंने उसको ये कह दिया, वो मेरे से ये बोल रहा था। अरे ये तो लाइफ का एक हिस्सा है, लेकिन कभी अपने विषय में सोच के देखो कि आप क्या हैं, क्योंकि प्रत्येक मनुष्य अपने विषय में जो परिभाषा जानता है वो शायद कोई भी नहीं जानता, माँ-बाप भी नहीं जानते। क्यों?
कौन क्या कब सोच रहा है, ये सिर्फ वही जानता है। आसपास के लोग, सभी रिश्तेदार, दोस्त हैं, माँ-बाप हैं, फ्रेंड्स हैं, कोई भी है, पत्नी है, वो सिर्फ आपको सिर्फ रीड कर सकती है और उसके आधार पर अनुमान लगा सकते हैं। इसीलिए अपने आप को खोजें और उस खोज में सबसे पहला स्टेप, पहला कदम है खाली होने की कला। तो इसमें हम पहले ये समझते हैं कि खाली होना क्या है और भरना क्या है। जब भी कोई व्यक्ति अपने जीवन के सफर पर चलता है, तब उसके पास एक ऐसी गठरी होती है इच्छाओं से भरी हुई, जिसको वह लाद के चलता है। लेकिन कभी आप ये सोचें कि जब कोई व्यक्ति वजन लेकर चलता है तो उसे यात्रा कितनी भारी लगती है, और यदि वह गठरी उतार कर साइड में रख दी जाए तो कितना इजी, कितना आरामदायक सफर हो सकता है। इस गठरी के अंदर जो आपने इच्छाओं की जो लिस्ट तैयार करी है, उसमें बहुत सी इच्छाएँ होती हैं। जैसे अगर हम बच्चों के दृष्टिकोण से देखें तो मुझे अच्छी जॉब प्राप्त करनी है, मुझे पढ़ाई में अच्छे मार्क्स लेके आने, और पेरेंट्स का भी प्रेशर होता है, नो डाउट। और यदि मिडिल एज के लोग हैं, यदि उनके विषय में सोचें तो वो सोचें मैं स्वस्थ रहूँ, मैं ऐसा क्या कार्य करूँ कि जिसकी वजह से मैं स्वस्थ रहूँ, या मैं अपने बच्चों को, पत्नी को और परिवार को कैसे खुश रख सकता हूँ, पेरेंट्स को खुश रख सकता हूँ, और अपने सारे रिश्ते में बहुत अच्छी तरीके से कैसे निभा सकता हूँ, और अपनी नौकरी में मैं बहुत हाई पोस्ट पर पहुँचने का प्रयास कैसा कर सकता हूँ। तो एक उम्र के हिसाब से और इच्छाओं की जो गठरिया है वो लिस्ट छोटी बड़ी छोटी बड़ी होती रहती है और समय समय पर परिवर्तित भी होती रहती है। अब मनोरंजन के सभी साधन हर व्यक्ति मुहैया कराना चाहता है, अपने लिए भी, अपने परिवार के लिए भी, और मनोरंजन के तहत वो बाहर घूमना भी पसंद करेगा, उसके लिए वो पैसे भी कमाना चाहेगा क्योंकि खर्च होगा ही होगा। तो इन बहुत सारी इच्छाओं का एक ऐसा क्रम तैयार हो जाता है प्रत्येक मनुष्य के दिमाग में कि वो इतना भारी लगने लगता है, कभी वो अपने वास्तविकता को पहचान ही नहीं पाता।
यदि हम किसी व्यक्ति को ये कहें कि इन सारी इच्छाओं में क्या कभी आपने ये सोचने का प्रयास किया है कि आप क्या हैं, आप कौन हैं, मैं कौन हूँ, या कभी खाली होकर मन को एकाग्रचित करके बैठकर देखें, उसको सोचें कि क्या चल रहा है खाली दिमाग में, आप क्या रख सकते हैं, क्या इस जीवन, मनुष्य जीवन की सार्थकता है। तो ये प्रश्न निकल के आता है कि जीवन को किस तरीके से सुखमय बनाने के लिए हमारा पहला कदम है, हम अपने आप को खाली करना सीखें, इस आर्ट को सीखें। और वो कैसे सीखेंगे? हमारे साथ साथ आगे नेक्स्ट वीडियोस में। जय हिंद, जय भारत।